जय हिंद, नमस्कार किसान साथियों। एक बार फिर Indian Agri Point के एक और नई वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो के माध्यम से हम एक ज़बरदस्त कीटनाशक के बारे में जानकारी लेने वाले हैं, जिसे कि एक नया कीटनाशक माना जाता है। तो क्या इसके बारे में सच है, वो भी आगे वीडियो में जानेंगे। और वीडियो बिल्कुल शॉर्ट और पॉइंट टू पॉइंट होने वाला है, ज़्यादा इधर उधर की बातें इसके अंदर नहीं होने वाली है। तो वीडियो पूरा देखिएगा और पूरा देखने के बाद आपको ऐसा लगा कि भाई वीडियो के माध्यम से कुछ जानकारी मिली है तो ज़रूर वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। चलिए वीडियो को शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से जिस कीटनाशक के बारे में हम जानकारी लेने वाले हैं, और जैसे कि मैंने कहा कि बहुत सारे किसान भाई इसे एक नया कीटनाशक मानते हैं, तो वो कीटनाशक है fmc का corprima कीटनाशक। इसके अंदर टेक्निकल की बात करें तो इसके अंदर आता है chlorantraniliprole पैंतीस प्रतिशत डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में। तो डब्ल्यू जी का मतलब होता है वाटर डिस्पर्सिबल ग्रैन्यूल। तो जैसे ही आपने देखा दोस्तों, chlorantraniliprole ये कोई नया टेक्निकल नहीं है, सेम टेक्निकल आपको fmc के कोराजन में भी देखने को मिल जाता है, लेकिन फ़र्क इतना ही है दोस्तों, कोराजन में उसका परसेंटेज कम है, फॉर्मुलेशन चेंज है, और यहाँ पे परसेंटेज थोड़ा बढ़ा हुआ है पैंतीस प्रतिशत और डब्ल्यू जी फॉर्मुलेशन में यहाँ पे देखने को मिल जाता है। हालांकि ब्रांड नेम, टेक्निकल परसेंटेज और उसके साथ साथ जो फॉर्मुलेशन है वो चेंज है, लेकिन दोस्तों ये एक नया कीटनाशक नहीं है। ये सेम टेक्निकल ऑलरेडी आपको मार्केट में मिलता था, लेकिन यहाँ पे थोड़ा परसेंटेज ज़्यादा है और फॉर्मुलेशन चेंज है। तो इसे आप chlorantraniliprole या फिर कोराजन का अपग्रेड वर्जन कह सकते हो, लेकिन नया कीटनाशक ये बिल्कुल भी नहीं है। तो चलिए chlorantraniliprole के बारे में थोड़ी सी और जानकारी लेते हैं। तो देखिए, chlorantraniliprole एक सिस्टमिक इंसेक्टिसाइड है जिसे आप अंतर्प्रवाही कीटनाशक कहते हो। तो दोस्तों ये ग्रुप 28 डायमंड क्लास का कीटनाशक है और आपको बताए ग्रुप 28 के जितने भी टेक्निकल है बहुत ही अच्छी तरीके से जो बड़ी इल्लियाँ होती है उनके ऊपर काम करते हैं। और तो और दोस्तों एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम कीटनाशक है जिसके कारण एक से ज़्यादा इल्लियों के ऊपर ये काम करता है। इस कीटनाशक की दोस्तों एक खास बात है कि इसके अंदर ओविसाइडल और लार्विसाइडल एक्शन है, जिसके कारण आपको ऑलराउंड कंट्रोल वहाँ पे देखने को मिल जाता है। तो ओविसाइडल का मतलब ये कीटकों के जो अंडे होते हैं उसको ये नष्ट करता है, और लार्विसाइडल का मतलब होता है कि जो कीटकों की जो लार्वा अवस्था होती है वो फसल में बहुत ज़्यादा डैमेज करती है, तो ये उसके ऊपर भी बहुत ही अच्छा तरीके से इफेक्टिव कंट्रोल दिलाने में मदद करता है। किस प्रकार से ये कीटकों के ऊपर अटैक करता है, देखिए जब हम स्प्रे करते हैं तो स्प्रे के दौरान अगर ये कीटक संपर्क में आते हैं, इल्लियाँ संपर्क में आती है, या फिर स्प्रे के बाद भी कुछ खाने का प्रयास करती है और उसके साथ ये टेक्निकल उसके पेट के अंदर जाता है, तो वहाँ पे जाके उनकी जो कैल्शियम चेन होती है उसको ये ब्रेक डाउन कर देता है, जिसके कारण कीटक पैरालाइज होता है और अगले आने वाले कुछ घंटों में कीटक वहाँ पे पैरालाइज होके पूरी तरीके से अपनी जान छोड़ देता है। तो कुछ इस प्रकार से यह टेक्निकल कीटकों के ऊपर काम करता है। अब जानते हैं कि कौन-कौन से इल्लियों के ऊपर ये काम करता है। उससे पहले आपको बताना चाहता हूँ कि जो इल्लियों की इमेज में दिखाऊंगा तो वो ध्यान से देखिएगा, ताकि आपकी फसल में भी ये इल्लियाँ आप पहचान सकोगे और उसके ऊपर सही दवा का इस्तेमाल आप कर सकोगे। तो चलिए जानते हैं। तो देखिए, ये कीटनाशक लेबल क्लेम के साथ जो पॉड बोरर की समस्या आती है या फिर फ्रूट बोरर की समस्या आती है, उसके ऊपर बहुत ही अच्छा काम करता है। टमाटर, बैंगन, मिर्च, सोयाबीन, उसके साथ साथ बहुत सारी अन्य फसलें होती है, उनके अंदर ये समस्या आती है तो बहुत ही अच्छा काम करता है। साथ ही साथ बैंगन की फसल में आपको खास करके शूट बोरर, स्टेम बोरर की समस्या आती है, उसके ऊपर भी काम करता है। आ, साथ ही साथ दोस्तों जो पत्ते काटने वाली जो इल्लियाँ होती है, बड़ी इल्लियाँ, उनके ऊपर भी ये काम करता है। जो अमेरिकन bollworm होती है उसके ऊपर भी कॉटन की फसल में बहुत अच्छा काम करता है। और जो सेमी लूपर होती है हरे कलर की, उसके ऊपर भी इसके अच्छे रिजल्ट है। साथ ही साथ आपको पत्ता गोभी या फिर फूल गोभी में जो आपको समस्या आती है डायमंड बैक मॉथ जिसे डीबीएम कहते हैं, तो उसके ऊपर भी ये इफेक्टिव कीटनाशक है। तो दोस्तों ये कुछ लेबल क्लेम के साथ आने वाले कीट है, उनके ऊपर बहुत ही अच्छी तरीके से ये कीटनाशक काम करता है। रही बात कॉम्बिनेशन की, तो दोस्तों इस कीटनाशक को आप किसी भी कीटनाशक अन्य फफूंदनाशक के साथ भी कॉम्बिनेशन कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन अगर आपका मोटिव सिर्फ इल्लियों को कंट्रोल करना होगा तो मैं आपको कहूँगा कि ज़्यादा आप कॉम्बिनेशन ना करें, आप कीटनाशक के साथ कर सकते हो, लेकिन जो फफूंदनाशक, एन पी के टॉनिक वगैरह आप डालते हो तो वो आप ज़रा अवॉइड कीजिए। चलिए जानते हैं कि कितने दिनों तक ये कीटनाशक काम करता है। तो दोस्तों ये कीटनाशक लगभग स्प्रे के बाद 10 से 15 दिनों तक बहुत ही अच्छा काम करता है। रेन फास्टनेस की बात करें तो 2 घंटे का रेन फास्टनेस इसका देखने को मिल जाता है। इन सब के बाद इस कीटनाशक की सबसे महत्वपूर्ण बात आती है कि इसका डोज आखिर क्या ले। तो दोस्तों ध्यान से सुनिएगा, अगर आपकी फसल में अटैक ज़्यादा हो इल्लियों का तो आप ऐसे में 15 लीटर पंप के लिए 3 ग्राम यूज़ कर सकते हो, और अटैक थोड़ा ज़्यादा हो तो 4 ग्राम आप 15 लीटर के लिए यूज़ कर सकते हो। और अगर प्रति एकड़ में आपको यूज़ करना होगा तो 34 ग्राम प्रति एकड़ में आपको इसको यूज़ करना है। दोस्तों ये कीटनाशक जो मित्र कीट होते हैं फसल में, उनके लिए भी बिल्कुल सेफ है, तो आप किसी भी अवस्था में डाल सकते हो, उसकी कोई दिक्कत नहीं है। अगर फ्लावरिंग में भी डालना चाहते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं आएगी। इसकी पैकिंग बड़ी से छोटी पैकिंग में भी अवेलेबल है, कोई दिक्कत नहीं है, आपको आसानी से मार्केट में नज़दीकी शॉप में मिल जाएगी। तो दोस्तों ये रही corprima की शॉर्ट वीडियो में डिटेल जानकारी। तो जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाइयों तक वीडियो शेयर करना। तो मिलते हैं आगे ऐसे इंफॉर्मेटिव वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय जवान जय किसान, धन्यवाद।